Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, Chemistry का short answer type question. Short answer type हमने दो क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। आज हमारे पास क्वेश्चन नंबर तीन है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। कह रहा है स्पष्ट कीजिए स्टार्च, किसका? स्टार्च का संगठन अमाइलोज व अमाइलोपेक्टिन का है, ये आपको बताना है, ठीक है। क्या बताना है कि स्टार्च का जो कंपोनेंट है, ठीक है, या स्टार्च जिस जो जो स्टार्च में कौन कौन से आपके कंपोनेंट है, ठीक है, या स्टार्च कंसिस्ट ऑफ क्या है आपका अमाइलोज है, ठीक है, और दूसरा क्या है अमाइलोपेक्टिन। क्या ये इन दोनों से, दोनों के मिश्रण से बना हुआ है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या ये सही है या गलत है। चलिए, स्टार्च वास्तव में दो विभिन्न पॉलीसैकेराइड, किसका? दो विभिन्न पॉलीसैकेराइड, जैसे अमाइलोज 20% तथा आपका दूसरा क्या है अमाइलोपेक्टिन, कितना होता है 80%, ठीक है। तो कह रहा है कि आपका जो स्टार्च है वो वास्तव में क्या है, दो विभिन्न पॉलीसैकेराइड है। कौन कौन से आपका अमाइलोज कितना होगा 20% और दूसरा अमाइलोपेक्टिन आपका कितना होगा 80%, ठीक है। इन दोनों का ही मिक्सचर माना जाता है। कह रहा है अमाइलोज पानी में घुलनशील है, जो आपका अमाइलोज होता है जिसकी मात्रा आपकी 20% होती है, कैसा होता है वाटर सॉल्यूबल होता है, ठीक है। दोनों अमाइलोज व अमाइलोपेक्टिन अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयों से मिलकर बने होते हैं। अब ये दोनों आपका क्या अमाइलेज और अमाइलोपेक्टिन दोनों का निर्माण किससे होता है, अल्फा डी ग्लूकोज, किससे, अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयों से, ठीक है। अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयां आपस में मिलकर, या हम कह सकते हैं कि जो अल्फा डी ग्लूकोज है वो आपस में मिलकर एक लंबी श्रृंखला बनाते हैं, ठीक है। उसी को क्या कहते हैं, उसी श्रृंखला को अमाइलोज व अमाइलोपेक्टिन कहते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका दोनों अमाइलोज व अमाइलोपेक्टिन अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयों से मिलकर बनते हैं। अमाइलोज ग्लूकोज इकाइयों की ग्लाइकोसिडिक बंधों से जुड़कर बनता है। क्या अमाइलोज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कह रहा है कि जो आपका अमाइलोज है वो ग्लूकोज इकाइयों की ग्लूकोसिडिक बंध से जुड़कर बनता है, यानी कि जब ग्लूकोज की इकाइयां आपस में कनेक्ट होती हैं तो उनके बीच में जो बॉन्ड बनता है उसी बॉन्ड को हम कहते हैं ग्लाइकोसिडिक बंध। क्या कहते हैं, ग्लाइकोसिडिक बंध, ठीक है।
इसमें एक अल्फा डी ग्लूकोज इकाई के कार्बन वन तथा दूसरे अल्फा डी ग्लूकोज के कार्बन चार के ऑक्सीजन परमाणु से जुड़ी रहती है। क्या होता है भाई, एक आपका जो अल्फा डी ग्लूकोज है उसका कार्बन क्या होगा, वन होगा, ठीक है। एक अल्फा डी ग्लूकोज इकाई का कार्बन नंबर वन और दूसरे अल्फा डी ग्लूकोज का कार्बन कौन सा होगा, फोर के ऑक्सीजन परमाणु से जुड़ी रहती है। पहले पहले का कार्बन एक, एक, एक का कार्बन क्या होगा, कार्बन नंबर वन और दूसरे का कार्बन नंबर फोर, ये दोनों किससे जुड़े रहेंगे, आपस में ऑक्सीजन से जुड़े रहेंगे, ठीक है। एक का कार्बन नंबर वन होगा और दूसरे का कार्बन नंबर कौन सा होगा, कार्बन नंबर फोर, दोनों क्या होंगे, आपस में ऑक्सीजन से जुड़े रहते हैं। कह रहा है ऐसा समझा जाता है कि एक अमाइलोज अणु के बनने में अल्फा डी ग्लूकोज की 60 से 300 इकाइयां भाग लेती हैं। ये ध्यान रखना है कि 60 से 300 आपकी जो है अल्फा डी ग्लूकोज की इकाइयां भाग लेती हैं, तब जाकर आपका कहीं क्या बनता है, एक अमाइलोज का अणु बनता है, ठीक है। अमाइलोज का संरचना सूत्र कुछ इस तरह से दे रखा है, जरा देखते हैं किस तरह से जो है आपका अमाइलोज का सूत्र है। तो अमाइलोज का सूत्र क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोज ही आपस में कनेक्ट होते रहते हैं, ठीक है, और बन जाता है आपका अल्फा डी ग्लूकोज। इसमें बहुत सारी अल्फा डी ग्लूकोज की यूनिट्स होती हैं, यूनिट्स, ठीक है, जिसमें आपका पहला यूनिट का कार्बन नंबर कौन सा होगा, पहला, और दूसरे यूनिट का कार्बन नंबर कौन सा होगा, चौथा, यानी कि पहले और चौथे कार्बन के बीच में ऑक्सीजन बॉन्ड बनेगा, ठीक है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। अब क्या होगा, ये आपका क्या है, एक ये आपका अल्फा डी ग्लूकोज है, क्या है आपका अल्फा डी ग्लूकोज है, इसका कार्बन नंबर वन ये है, ठीक है, दूसरा कार्बन ये है, तीसरा कार्बन ये है, चौथा कार्बन ये, पांचवा कार्बन ये, छठवां कार्बन ये। तो इसका पहला कार्बन, ठीक है, ये यूनिट कौन सी है आपकी, मान लो ये हमारी यूनिट कौन सी है वन, और ये आपकी यूनिट कौन सी है, यूनिट है आपकी ये टू, तो ये दूसरी यूनिट है, दूसरी यूनिट का कार्बन कौन सा होगा आपका, चौथा होगा, ठीक है, दूसरी यूनिट का कार्बन चौथा, पहली यूनिट का कार्बन पहला। तो इसी तरह से यहाँ पर ये कार्बन क्या है आपका, चौथा कार्बन है, ठीक है, कौन सा कार्बन है आपका, चौथा कार्बन है, ठीक। पहला कार्बन ये है आपका, दूसरा कार्बन ये, तीसरा कार्बन ये, चौथा ये, पांचवा ये और छठवां ये, ठीक है। तो ये क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज है। अब देखो इसके आगे, इसके लिए ये दूसरा होगा ना, तो इस ये पहला हो जाएगा इसके लिए, जो अगले नई सेल आते, नया एक यूनिट आता जाएगा वो दूसरा यूनिट होगा, ये पहला है इसके लिए, ठीक है। तो इसका फिर से कार्बन वन, इसका कार्बन चौथा, अब इसका फिर से कार्बन वन, अगला जो यूनिट आएगा उसका फिर से कार्बन चौथा, ठीक। इस तरह से आपस में कनेक्ट होती जाती हैं और एक लंबी श्रृंखला का निर्माण करती हैं। उसे ही हम क्या कहते हैं, लगभग ये साठ से तीन सौ तक इकाइयां भाग लेती हैं, किसमें, एक अणु बनाने में, किसका, अमाइलोज का एक अणु बनाने में साठ से तीन सौ तक यूनिट जो है ग्लूकोज, अल्फा डी ग्लूकोज की भाग लेती हैं, ठीक है।
अब कह रहा है अमाइलोज पेक्टिन की शाखा युक्त श्रृंखलित रचना होती है। क्या होता है? वे अमाइलोपेक्टिन की जो श्रृंखला होता होती है वो कैसी होती है? शाखा युक्त संरचना होती है, शाखाएँ उसमें लगी रहती हैं। इसकी एक श्रृंखला में कम से कम 25 से 30 ग्लूकोज इकाइयां होती हैं एक श्रृंखला में। किसमें? केवल श्रृंखला की बात कर रहा है यहाँ पर, श्रृंखला में आपकी 25 से 30 ग्लूकोज की इकाइयां होती हैं जो ग्लाइकोसिडिक बंध द्वारा एक अल्फा डी ग्लूकोज के कार्बन वन, किससे? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड आपका यहाँ पर भी बनेगा, कार्बन नंबर कौन सा होगा? वन, तथा दूसरे अल्फा डी ग्लूकोज के कार्बन नंबर फोर के ऑक्सीजन परमाणु से जुड़ी रहती है, जैसे कि ऊपर हमने देखा था, ठीक है। वही सेम प्रोसेस इसमें भी है। एक यूनिट होगी अल्फा डी ग्लूकोज की, उसका कार्बन नंबर वन होगा, जो दूसरी यूनिट होगी आपकी अल्फा डी ग्लूकोज की कार्बन नंबर चार होगा, ठीक है। ये दोनों क्या होते हैं? ऑक्सीजन परमाणु से जुड़े रहते हैं, कार्बन वन और कार्बन फोर इस तरह से, ठीक है। कार्बन वन और कार्बन फोर ये क्या है? ऑक्सीजन से जुड़े रहते हैं। ये श्रृंखलाएं आपस में एक दूसरे से वन सिक्स बंधों से जुड़ी रहती हैं। कितने? वन कॉमा सिक्स बंधों बंधनों से जुड़ी रहती हैं। अमाइलोपेक्टिन अल्फा डी ग्लूकोज की 300 से 6000, कितना होता है? अमाइलोपेक्टिन में अल्फा डी ग्लूकोज की 300 टू 6000 इकाइयां होती हैं। कितनी होती हैं भाई? 300 से 6000 इतनी यूनिट्स जो है आपकी पाई जाती हैं। किसकी? अल्फा डी ग्लूकोज की। किसमें? अमाइलोज, अमाइलोपेक्टिन में, ठीक है। तब जाके कहीं अमाइलोपेक्टिन का निर्माण होता है और इसमें शाखाएं कम से कम 25 से 30 आपकी शाखाएं ब्रांच में मिल सकती हैं आपको, ठीक है। तो ये तो था आपका, ये आपका था स्टार्च, ठीक है, जिसमें पूछा गया था कि आपका जो स्टार्च का संघनन है, ठीक है, या संगठन है वो अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन का है, स्पष्ट कीजिए। तो इस तरह से स्पष्ट होता है कि जो आपका स्टार्च है उसका संगठन किसका है? अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन का है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से ये याद रखना है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.